Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज हम बात करने वाले हैं nanoplastia with hair colour. Guys nanoplastia जो ट्रीटमेंट है इसको किस तरीके से किया जाता है ये मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है। अगर आपको नहीं पता तो मैं वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। सो गाइस काफ़ी लोग मेरे से ये पूछ रहे थे कि nanoplastia के साथ हेयर कलर कैसे करते हैं और करते भी है तो कौन क्या मतलब किस तरीके से कर सकते हैं। क्योंकि गाइस पहले मैं बता दूं, देखो कभी भी हम nanoplastia Treatment के साथ कोई हेयर कलर करते हैं, हेयर कलर दो तरीके से करते हैं। एक तो गाइस हम एक ग्रे कवरेज के लिए करते हैं, ठीक है, एक अपने जो लुक है उसको चेंज करने के लिए करते हैं, जिसे हम फैशन सेट्स भी बोलते हैं, फैशन सेट्स बोलते हैं। सो गाइस कभी भी अगर आप nanoplastia Treatment कर रहे हैं, क्लाइंट के ग्रे हेयर हैं, तो आपको पता होगा कि जब हम nanoplastia करेंगे ना, और या किसी ने किया भी होगा, तो ये ना उस जैसे कि आपने टचअप लगा दिया क्लाइंट के फोन नंबर के हेयर है, आपने फोन नंबर के हेयर पे इनको मिक्स करके आपने टचअप लगा दिया, कलर को मिक्स करके टचअप लगा दिया। Then after thirty five minutes बाद आपने उनका रिंस ले लिया और वॉश कर दिया और सीधा ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट करने के बाद गाइस क्या होगा, जो आप ट्रीटमेंट करोगे ना, इस ट्रीटमेंट के बाद ये जो ग्रे हेयर है वो वापस आ जाएंगे। जैसा कि केराटिन में होता है ना, केराटिन में होता है कि आप जब ग्रे कवरेज करते हो तो वो वापस आ जाते हैं, लेकिन केराटिन का तो एक सॉल्यूशन भी रहता है। जैसे कि क्लाइंट के बाल पाँच नंबर के हैं ना, तो हम क्या कहते हैं, आप तीन और चार मिक्स करके ट्वेंटी वॉल्यूम में टचअप लगाओ, फिर केराटिन करते समय आपके वाइट बाल नहीं आएंगे। लेकिन इसकी इसकी जो है गेम ही अलग है। ये बालों के जो पिगमेंट को ना बहुत हाई लिफ्ट कर देता है। अंदर के जितने भी ग्रे, अगर आप चार नंबर के बाल हैं, मैं तो कहता हूँ तीन नंबर का भी टचअप लगाओगे ना, फिर भी ये ग्रे हेयर वापस ले आएगा। ठीक है गाइस, तो हमेशा आपको जो ग्रे कवरेज कर रहे हो ना, तो nanoplastia Treatment करो, ठीक है गाइस। सेम डे वॉश है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक ही दिन में ही हो जाएगा। सेम डे वॉश करना है और फिर आपको ग्रे कवरेज स्टार्ट कर देनी है। तो पहले ग्रे कवरेज बिल्कुल भी ना करें, ठीक है गाइस। और दूसरा, अगर हमें फैशन सेट करनी है, फैशन सेट मतलब मैं बता देता हूँ, मान लो आपने ग्लोबल की बात कर लेते हैं, पहले ग्लोबल कलर करना है। ग्लोबल कलर जब आप करोगे ना, फिर आप nanoplastia करोगे, तो गाइस आपका जो क्लाइंट का डिजायर सेट था सेट था ना, वो एकदम वार्म टोन की तरफ चले जाएगा, काफ़ी ज़्यादा वार्म की तरफ आ जाएगा। हमारे अंदर अंडरलाइंग पिगमेंट जो होते हैं ना, ये ट्रीटमेंट उसको काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। मान लीजिए अगर आपकी क्लाइंट ने कोई कूल शेड मांगा ना, like this seven point eight mocha chocolate. आप इसको उसके बाद ये करो, ये उसको पता है किस तरीके का बना देगा, पॉइंट एट की रिफ्लेक्ट तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। एक तो वो एकदम से लगेगा सात नंबर का डार्क ब्राउन कलर, या फिर सेवन पॉइंट थ्री लगेगा, या फिर वो लगेगा सेवन पॉइंट जीरो थ्री। सात नंबर का ज़्यादा नहीं लगेगा, कहीं ना कहीं इसमें रिफ्लेक्ट आएगी गोल्डन की। क्योंकि क्या होता है ना, जो आपने डिपॉजिट करा है कलर, मतलब जो आपने कलेक्ट करा है, ये ट्रीटमेंट उसको वार्म की तरफ ले जाता है। तो मैं आपको यही बोलूँगा, अब आप बोलोगे करे तो करे कैसे, तो अगर आप मैं आपको बोलूँगा अगर आप nanoplastia Treatment करना चाहते हैं कलर के साथ, तो गाइस पहले आप क्या करें, पहले तो इसमें तो क्या था कि ग्रे कवरेज कर रहे हो फिर ये कर रहे हो। अगर क्लाइंट को चार नंबर के हेयर है, उनका जो ग्लोबल होना है वो फोर्टी वॉल्यूम से होना है, तो आप ऐसा मत करना कि nanoplastia करो फिर फोर्टी वॉल्यूम से ग्लोबल करो, बिल्कुल भी मत करना, फिर आपका जो इसका रिजल्ट है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। फोर्टी वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हार्ड वॉल्यूम होता है, जो डेवलपर होता है फोर्टी वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, वो इसका ट्रीटमेंट को ख़त्म कर देगा। सिचुएशन ये होती है कि फोर्टी वॉल्यूम से ही अगर ग्लोबल करना है तो आप अपनी क्लाइंट को वार्म टोन की तरफ ज़्यादा सजेस्ट करें, वार्म कलर की तरफ ज़्यादा सजेस्ट करें। लाइक this मैं आपको बता देता हूँ, पॉइंट थ्री वाले सेट, पॉइंट फोर वाले सेट, पॉइंट सिक्स वाले सेट, पॉइंट फाइव वाले भी हो गए तो चलेगा, ठीक है गाइस। यानी कि गोल्ड, कॉपर वाले, रेडिश, महोगनी वाले, ठीक है गाइस। आपको ये चीज़ वार्म टोन पे सजेस्ट करनी है। अब मान लो अगर आपकी क्लाइंट को भाई चाहिए ही चाहिए, ठीक है गाइस, कलर चाहिए ही चाहिए, कूल कलर चाहिए, तो क्या करना है, बाद में नहीं होगा, पहले ही फोर्टी वॉल्यूम के साथ आपको मान लीजिए क्लाइंट ने कलर करा आपने सेवन पॉइंट एट, ठीक है गाइस, सेवन पॉइंट एट colour कर लिया। अब आपने क्या कर दिया, nanoplastia Treatment स्टार्ट कर दिया, ठीक है। फाइनल वॉश ले रहे हो आप, जब आप फाइनल वॉश लेते हो ना इसका nanoplastia का, तब आपको क्या करना है, फाइनल वॉश के बाद आपको सेवन पॉइंट एट कलर लेना है और टेन वॉल्यूम में, या फिर आप ट्वेंटी वॉल्यूम में ले सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा। उसी शैम्पू सेक्शन पे एक बार डिपॉजिट कर देना है ग्लोबल हुए वाले बालों पर ही, then आप ये ट्रीटमेंट कंप्लीट करें nanoplastia, ठीक है गाइस।
तब जाके आपका ये ग्लोबल या कोई भी कलर हो पाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करते, ग्रे कवरेज बात पहले करोगे, वाइट बाल वापस आ जाएंगे। फैशन शेड पहले करोगे तो वो आपका वो ग्लोबल वो डिजायर शेड पे नहीं रहेगा, उसमें कहीं ना कहीं वार्म टोन आ जाएगी। कूल टोन का गाइस मैंने उनको आपको बता दिया, पहले कर लो, then थोड़ा सा कलर लेके टेन या ट्वेंटी वॉल्यूम में मिक्स करके उस शैम्पू सेक्शन में फाइनल वॉश पे डिपॉजिट लगा दो, ठीक है गाइस। कलर आपको पहले ही करना है, ठीक है। फैशन शेड में कलर आपको पहले ही करना है, ग्रे कवरेज में कलर आपको बाद में करना है, तभी आपका जो nanoplastia Treatment का रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा और कलर भी जो आप उस कर रहे हो तो डिजायर शेड बनी रहेगी। और मैं आपको बता दूं कि ये क्या करता है, ये गाइस फ्रीजनेस खत्म करता है, बालों में शाइन लाता है, बालों में स्ट्रेंथ बढ़ाता है और काफ़ी ज़्यादा जो हेयर में अच्छी शाइन भी देता है, जैसे मैंने आपको बताया है। और साथ ही साथ आपको ये अच्छा खासा एक स्ट्रेट लुक भी दे देता है जो हमारी कैरेटिन नहीं दे पाती। और इसको nanoplastia इसलिए बोला जाता है, इसके अंदर छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं। वो क्या होता है कि जब हम कैरेटिन करते हैं, क्लैरिफाइंग शैम्पू करते हैं ना, जब हम क्लैरिफाइंग शैम्पू करते हैं क्यूटिकल्स खोलने के लिए ताकि कैरेटिन अंदर से अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए, इसमें ऐसा कोई भी सीन नहीं है। आपको क्लाइंट के बाल अनवॉश भी है ना, बस ग्रीसी नहीं होनी चाहिए, ठीक है गाइस। ऑयल वगैरह ना लगाओ या फिर कोई हेयर स्टाइलिंग का प्रोडक्ट बालों पर ना लगाओ, तो आप उस पर बिना वॉश करे भी ये nanoplastia कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सब nanoplastia के ट्रीटमेंट जो है, सबके प्रोसीजर जो है अलग अलग है। ये मैं डब्लू वन की वीडियो, जो डब्लू वन वालों का nanoplastia उसकी वीडियो में लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। और गाइस I hope guys आपको अच्छे समझ आ गया होगा कि कभी आप nanoplastia के साथ हेयर कलर करना चाहते हैं तो वो किस तरीके से करें, मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.